चंद्रमा की कहानी बहुत साल पहले रहता था चंद्रमा चंद्रमा को लगता था कि संसार की सारी रोशनी केवल उसी में रहती थी और इस बात का उसको बहुत खमन था एक दिन प्रिख्ली चंद्रमा की पास आ था चंद्रमा कहीं दूर कोई उजवल चीज को गौर से देख रहा था इतनी गौर से क्या देख रहे हो चंद्रमा वहाँ को चमक रहा है बस वही देख रहा हूं वो अत्र सितारे हैं उनके अंदर रोश्णी के वज़े से बह चमक रहे हैं सच में क्यावे मुझसे भी ज्यादा उजवल है ना मुमकिन हाँ ये बिल्कुल मुमकिन है वे बहुत चमकते हैं बिल्कुल नहीं रात के समय तुम मेरी वज़े से उजवल रहते हो लोग मेरी रोश्णी के सहायता से अंधिरे में चल पाते हैं अच्छा ठीक है अगर तुम्हें मेरी बातों पर विश्वास नहीं है तो क्यों ना तुम सितारों से ही जा पूछो हाँ मैं यही करूँगा पर मुझे नहीं लगता तुम इतनी दूर तक यात्रा कर पाओगी ये लाखों में दूर रहते हैं और तुम इस अंतरिक्ष के माध्यम सी वहां तक कभी नहीं पहुंच पाओगे मुझे कोई फरत नहीं परता वे कितना दूर रहते हैं मुझे बस ये जाबित करना है कि मैं ही सबसे उजवल हू ना कि कोई पेकार सितारे चंद्रमा सितारों की और निकल पड़ा वो चलता ही रहा पर इतनी तेजी से जाने के बावजूद वो वहां तक पहुंच ही नहीं पाया रास्ते में उसकी मुलाकात कई ग्राहों से हुई जो उससे पुझे कि इतनी तेजी से वह कहा जा रहा है हे चंद्रमा कहा तो नहीं जा रहे हो सुना है कि कोई पुराना सितारा मुझसे ज्यादा उज्वल है मुझे पूरा येकिन है कि सबसे उज्वल और जबकेला मैं ही हूँ बस यही साबित करने जा रहा हूँ हाँ हाँ चाथ तुम्हें सच में ऐसा लगता है चलो ठीक है जाओ पता लगा लो बाकी के ग्राहों हसने लगें और चंद्रमा वुस्से से अपने राह से चलता रहा चंद्रमा और तेज रफ़तार से जाने लगा और जल्दवत सूरे के पास आप पहुंचा जो उज्वल और गर्मी से धाड़क रहा था हे चंद्रमा मेरे दोस्त कहां जा रहे हो मैं कुछ सितारों से मिलने जा रहा हूँ जिनको लगता है कि वे मुझसे भी ज्यादा उजवल है मुझसे चंद्रमा से ज्यादा उजवल और कोई नहीं वैसे रोशनी तो तुम्हें मुझसे मिलती है तुमको अपनी खुद की प्रकाश है ही नहीं सितारों के पास तो खुद की रोशनी है और हाँ जितना तुम्हारा अंदाजा है उससे कई ज्यादा बड़े हैं सितारे तुम मजाद कर रहे हो मैं तुम्हें साबिद करके रहूँगा कि मैं ही सबसे उज्वल हूँ अलविदा जैसे चंद्रमा आगे जाता रहा उसको कहीं दूर अच्छारे नजर आने लगे हाहा कितने चोटे हैं जैसा मैंने सोचा था वैसे ही पस अब इस बारे में सब को बताना पड़ेगा चंद्रमा और एस रखार से चलने लगा और जब थोड़ा और पास पहुंचा तो उसको पसीना आने लगा और गर्मी भी बहुत ज्यादा बढ़ गई थी जब तक चंद्रमा अपने मंजल तक पहुंचा वो बहुत ही ज्यादा ठक गया था उसके इर्द-गिर्द सब उजवल था चंद्रमा को विश्वास ही नहीं हुआ अपने नजरे उपर उठाया तो उसने एक महाकाय सकाय को दिखा वो इतना बड़ा था हे भगवार तुमसे कितनी तेज रोशनी आ रही है मुझे विश्वास ही नहीं हो रहा तुम कैसे इतनी छोटे लगते हो दूर से पर पास से इतने बड़ी हाँ हाँ लगता है तुभे सितारों के बारे में कुछ नहीं पता दूर से तो तुम केबल एक चंगारे की तरा लगते हो पर पासी, तुम्हें आग की ज्वाला जलती है आछा ठीक है, सुनो हम सितारे हैं, हम अलग-अलग आधार में आते हैं हम रहते भी हैं अलग-अलग अलग स्थानों पर सूरे की सिती के अनुसार वाँ, तुम साब बहुत अनुख्य हो तुम में इतनी चमक है मुझे कभी लगा ही नहीं कि इस अंतरिक्ष में मुझसे ज्यादा उच्वल वस्तुए होंगे वैसे हम अपने तरीके सिखा से और तुम भी अपनी जगा बहुत सुन्दर और चंकीले हो चंकीले हो चंकीले हो तुम भी एक सितारे हो ऐसा कहकर चंद्रमा अपने रास्ते चलता रहा सितारों के बारे में सोचते हुए रास्ते में ग्राहों से मुलाकात हुई जिन्होंने पूछा है है कैसी थी तुमारी यात्रा जब मैंने सितारों को इतनी चमक से चमकते हुए देखा तो मुझे एहसास हुआ कि केवल मैं महान नहीं हूँ मेरे इसके कही आकाशिय पिंड है जो बहुत उज्वल है मुझे खुशी है कि तुमने ये सीखा केवल तुम ही कोई इस पारे में जानकारी नहीं थी कोई नहीं अब तुम हमेशा चमंकते रहना और खुश रहना बाई बाई चंद्रमा आखिय कार अपनी जगा धर्ती के पास पहुँच गया ताफी ठक गया था लेकिन उसने उस दिन एक अच्छा बात पढ़ा मेरे दोस्त उमेद है तुम्हे अपने सवाल का जवाब मिल गया ये याद रहे कि हमेशा दया दो रहना चाहिए कभी भी इस बात का घमन नहीं होना चाहिए कि हम ही सक से अच्छे है